नमस्कार। हर्बल पॉइंट बेगूसराय की ओर से हम आपका हार्दिक अभिनंदन करते हैं। साथ ही साथ आपके सुंदर और बेहतर स्वास्थ्य की कामना करते हैं। हमारा उद्देश्य तो आप जानते ही हैं कि हमारा उद्देश्य है कि यहाँ वैकल्पिक चिकित्सा के माध्यम से, खास करके जहाँ अंग्रेजी दवाइयों से आम लोग परेशान हैं, गरीब लोग तो ज़्यादा परेशान हैं, तो मैं वैसे लोगों के लिए इस वैकल्पिक चिकित्सा के माध्यम से, वो वैकल्पिक चिकित्सा का मतलब मैं उसमें खास करके एक्यूप्रेशर, मैग्नेटोथेरेपी और हर्बल, हर्बल यानी सामान्य जड़ी बूटियों के माध्यम से आसपास के पेड़ पौधे और जो घरों के मसाले हैं, हल्दी, तुलसी, नीम, दालचीनी, काली मिर्च वगैरह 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 बहुत सारे, ये सब के सब दवाइयाँ हैं जो हमारे स्वास्थ्य के लिए उत्तम है और एक बड़े से बड़े रोगों को से लड़ने की क्षमता है। और जब हम किसी डॉक्टर के यहाँ जाते हैं तो वो फल खाने की सलाह देते हैं, फल खाने की सलाह देते हैं तो हम लोग फल खाते भी हैं और तरह तरह के फल खाते हैं, यह जाने बगैर कि किसका क्या गुण है। तो आज मैं आपको एक ऐसा फल आपके सामने मैं रखने जा रहा हूँ और उसके गुणों का बखान करने जा रहा हूँ, जो जिस फल का नाम है आलू बुखारा। ये आलू बुखारा ये कुछ इस तरह का फल होता है और ये फल ये फल बाज़ार में मिलते हैं और बहुत अधिक महंगा भी नहीं है। जब इसको हम काटते हैं तो इस तरह से अगर इसको हम काटते हैं तो इसके अंदर का भाग भी आप देखिए कैसा लगता है। इसके बीच में एक बीज भी होता है, इसके बीज का भी हम लोग उपयोग करते हैं, बहुत लाभकारी होता है। उसको सुखा के रखना चाहिए और उसके उपयोग करना चाहिए। ये देखिए इसके काटने के बाद और इसके अंदर एक बीज निकलता है ठीक बादाम के जैसा। ये देखिए, ये ये बादाम के जैसा एक बीज, इसको भी सुखा के रखिए, इसका भी उपयोग हो सकता है। तो इस तरह के फलों का हम उपयोग करते हैं और इसको अंग्रेजी में प्लम्स कहते हैं, दूसरे भाषाओं में और भी कुछ कहते होंगे। ये फल इसको कहते हैं आलू बुखारा, प्राय यही प्रचलित है। और ये हमारे संतुलित आहार के रूप में अगर सेवन किया जाए तो बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। इसके फ़ायदे से आपको आश्चर्य होगा कि डायबिटीज़, हार्ट डिजीज, कोलेस्ट्रॉल कम करना, यानी आपके त्वचा, पाचन तंत्र, आँख और हड्डियों के साथ साथ और ख़ास करके गर्भवती महिलाओं के लिए काफ़ी उपयोगी होता है। इसमें fibre, vitamin A, vitamin C, vitamin D, vitamin K, iron और मैग्नीशियम के अलावा vitamin B six, vitamin B twelve, vitamin E और कैल्शियम मौजूद होता है। एंटीऑक्सीडेंट तो यह होता ही है और आँखों के लिए खास करके जो ये बहुत उपयोगी है। इसमें आँखों में जैक्सेचिन, कैरोनोड वगैरह जो आँखों के रेटिना के लिए काफ़ी लाभदायक होते हैं और इसका प्रयोग से हम बुढ़ापे में खास करके वो जो नेत्र दोष वगैरह होते हैं, वो बीटा बीटा कैरोटीन बुजुर्ग व्यक्तियों को जो कम दिखने लगता है, उसको भी इसके नियमित खाने से हम दूर कर सकते हैं। खास करके देखिए एनीमिया महिलाओं में, गर्भावस्था में भी, अन्य दिनों में भी वो महिलाओं में एक एनीमिया यानी रक्त की कमी हो जाती है। तो रक्त की कमी हो जाती है तो डॉक्टर्स बहुत सारे उसके लिए दवाइयाँ, ये टैबलेट, वो फलाना ठिकाना डालते हैं। और मैं कहता हूँ उसके लिए भी ये एक आलू बुखारा का एक दो फल प्रतिदिन आप इसको खिलाएं और इसको कई तरह से खा सकते हैं, वो बताएंगे हम बाद में। तो इसको जब आप खिलाएंगे तो आपके अंदर जो है वो इसमें आयरन आयरन प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है, जिसके कारण आपके अंदर वो जो है वो हीमोग्लोबिन आपका बढ़ेगा और एनीमिया से आप मुक्त हो सकते हैं। और ये इसीलिए खून बढ़ाने में तो काफ़ी ये फ़ायदेमंद होता है। और किसी का भी, खास करके मैं तो महिलाओं की बात कर रहा था, ये पुरुषों के लिए उपयोगी है। अगर किसी का स्मृति कमज़ोर हो, बच्चों का खास करके पढ़ने लिखने में उसे यादाश्त कम होता है, तो वैसे लोगों को ब्रेन सेल और ये जो मेमोरी है वो कम हो जाता है, तो तीन से पाँच तक आलू बुखारा उसको प्रत्येक दिन खिलाने से उसको इसमें लाभ हो सकता है। आप देखिए उसमें कैल्शियम की मात्रा बहुत ज़्यादा होने के कारण हमारी जो हड्डियाँ या जोड़ों के दर्द हैं वो काफ़ी अधिक हो जाता है। कभी-कभी आप देखते होंगे कि महिलाएं जब मोनोपॉज की स्थिति में आती हैं, खास करके उनका ये इस तरह से जब होता है तो मोनोपॉज के बाद महिलाओं के अंदर एनीमिया, अर्थराइटिस और, और कई तरह के विकृतियाँ पैदा होता है। तो वैसी स्थिति में आप इसका प्रयोग आप कर सकते हैं और उससे उसमें राहत मिलेगी।
आलू बुखारा कैंसर के लिए भी बहुत उपयोगी है, खास करके महिलाओं के ब्रेस्ट कैंसर के लिए। आप देखिए इसमें फाइटोन्यूट्रिएंट्स होता है, इससे क्या होता है कि गैस्ट्रो इंटेस्टाइन कैंसर तथा फेफड़े और श्वसन तंत्र का कैंसर जो है उसको भी दूर करने में यह आलू बुखारा काफ़ी उपयोगी होता है। हृदय के लिए तो ये बिल्कुल ठीक ठाक है। देखिए हृदय रोग बहुत बड़ा रोग आजकल कहला रहा है और इस रोग से बहुत सारे लोग भुक्त भोगी हैं और वो इलाज के लिए बहुत बड़े बड़े अस्पतालों में बड़े महंगे महंगी चिकित्सा पद्धति से जुड़ते हैं और उसका बड़े बड़े सर्जिकल ट्रीटमेंट भी होता है। लेकिन आप जब ये आलू बुखारा का प्रयोग करेंगे तो आलू बुखारा के प्रयोग एंटीऑक्सीडेंट होता है, ये कोलेस्ट्रॉल का ऑक्सीकरण से रोकता है, जो हृदय रोग से या हार्ट स्ट्रोक से तथा हाई कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में बहुत ही सहायक होता है। और इसमें लोहा जो है वो खून बनाने के लिए जो हृदय का धड़कन है, ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करता है। इसमें पोटासियम भी है, पोटासियम तो बहुत कारगर है ना, वो जाके आपको उसको खून के थक्के को कम करेगा, हृदय के धड़कन को बढ़ाएगा और ब्लड प्रेशर को कम करेगा। इससे आप देखिएगा कि सेक्सुअल हेल्थ, आप यौन स्वास्थ्य के बारे में अगर बात करें तो इससे स्वप्न दोष के अलावा अन्य समस्याएं भी दूर हो सकती हैं। आप इसको एक या दो चम्मच सौंफ के साथ पानी में मिला के आप खाएं, इसका प्रयोग करें। देखिए इसमें होता क्या है कि ये दस आपका इसको खाने से आपका पेट साफ रहेगा। अगर आपका आपकी उम्र बढ़ रही है तो आलू बुखारा का काम जो इसमें इसमें एंटीऑक्सीडेंट है, बीटा कैरोटीन, फैटी एसिड के कारण ये सेल्स मेम्ब्रेन की रक्षा करते हैं और झुर्रियाँ जो है वो उसको कम करके शरीर को काफ़ी लोचदार बनाने में ये मदद करते हैं। मृत सेल, हमारे अंदर जो कोशिकाएं मर जाती हैं उसको भी जीवित और एक्टिव करता है। ये एंटी एजिंग के लिए बहुत ज़रूरी है। और गर्भवती महिलाओं के लिए देखिए, ये तो दैनिक आहार के रूप में अगर गर्भवती महिलाएं इसका प्रयोग करें तो उसमें चूँकि मैग्नीशियम है जो मांसपेशियों को बहुत ज़्यादा आराम देता है और समय से पूर्व संकुचन या प्रसव की क्रिया जो हो जाती है कभी-कभी उसके जो निर्धारित समय होते हैं नौ महीने, उससे कम में भी बच्चे होने लगते हैं, उससे आपको रक्षा करता है।
आपका वेट लॉस, आजकल ये वज़न बढ़ने की समस्याएं बहुत ज़बरदस्त हो गई है और वज़न बढ़ाने की समस्याएं हो गई है, लोग परेशान हैं और इसके लिए बड़े बड़े जिम और क्या क्या कहाँ कहाँ जाते रहते हैं। मैं समझता हूँ अगर आप इस आलू बुखारा के दो से पाँच फल किसी न किसी तरह से प्रयोग करें, इसको सुखा के भी लोग रखते हैं, इसके पाउडर भी बनाते हैं, तो खैर उतना दूर तक अपना जाए तो कच्चा का ही प्रयोग अगर करें तो आपको वज़न घटाने में, चूँकि इसमें एसिड, साइट्रिक एसिड है जो आपके थकावट और ऐंठन को रोकता है, लीवर और गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल की क्षमता को बढ़ाता है, फैट कम इसमें है ही, इसमें नियासिन और बी सिक्स के कारण इसमें क्या होता है कि ये कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन तथा वसा को कम करने की इसमें क्षमता होती है। आइए मधुमेह की ओर। <laughs> मधुमेह मधुमेह तो आजकल उसको क्या कहिएगा, वो राज रोग जैसा हो गया है। कोई भी आदमी बड़े शान से कहता है हम डायबिटिक हैं, डायबिटिक लगता है कि उनके लिए कोई अच्छा अच्छी अच्छा संदेश है, जबकि ये साइलेंट किलर है। मधुमेह बड़ा रोग नहीं है, कुछ डॉक्टर्स तो बड़े बड़े डॉक्टर्स को रोग ही नहीं मानते हैं, अब मैं भी इसको रोग नहीं मानता हूँ। ये तो आपका वो एक स्थिति है जहाँ कभी शुगर का लेवल बढ़ जाता है, कम हो जाता है। <coughs> और पेंक्रियाज जब इंसुलिन की मात्रा कम निकालने लगता है तब आपके शरीर में ये शुरू होता है। तो ये जो है ये टाइप टू खास करके जो मधुमेह होता है उसके लिए बड़ा लाभदायक है। इसमें जो पाए जाने वाले फाइटो न्यूट्रिएंट्स न्यूट्रिएंट्स है जो इंसुलिन की मात्रा को नियंत्रित कर रक्त में ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करता। देखिए नियंत्रित करना शब्द है यहाँ, यहाँ वो एकाएक नहीं है कि इसको खाते खाते आपका कम हो जाएगा। कुछ दवाइयाँ हैं जो आप खाते जाइए खाते जाइए डायबिटीज़ इतना कम हो जाएगा कि आप परेशान हो जाएंगे। ये सिर्फ उसको कंट्रोल रखता है, न कम होने देता है न ज़्यादा होने देता है। इस तरह से हम देखते हैं कि इसके बहुत सारे फ़ायदे ही फ़ायदे हैं, लेकिन इसका अब देखिए कि इसका उपयोग कैसे किया जाए। इसको आप जूस निकाल के कर सकते हैं, सलाद के रूप में उपयोग कर सकते हैं। जब लाभ होता है किसी चीज़ से तो उसके नुकसान भी होते हैं। नुकसान होते हैं तो लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं है। यही है कि आप सीमित अवधि तक इसे खाएं, सीमित सीमित अवधि तक खाएं और कम मात्रा में प्रयोग करें। कैल्शियम ऑक्सलेट इत्यादि जो होते हैं स्टोन्स, वो आपके मूत्र पथ में बना सकता है आपके <clears throat> कहीं भी, तो इसलिए उसको कम से कम प्रयोग कीजिए। और गर्भावस्था में अगर इसका प्रयोग करना हो या वैसी स्थिति में प्रयोग करना हो जब आप बहुत बड़ी बड़ी दवाइयाँ खा रहे हो, अंग्रेजी की दवाइयाँ और भी दूसरी दवाइयाँ होम्योपैथी की और दूसरे, तो एक बार अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले लें। और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये आलू बुखारा आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत उपयोगी होगा, बहुत ही ए, क्या समझे कि ये रामबाण साबित होगा। यह हमारे लिए वरदान है यह फल, और प्रकृति का इस वरदान को आप अपने आप में सहेजें, उपयोग करें। धन्यवाद।